नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा छः का हिंदी विषय का पाठ तीन आत्मोत्सर्ग पढ़ेंगे। आत्मोत्सर्ग का मतलब होता है कि स्वयं को बलिदान कर देना। स्वयं के बलिदान करने का मतलब ये है कि कुछ अच्छे कार्यों के लिए, कुछ कर्तव्य परायणता के लिए अपने आप को बलिदान कर देना, अर्थात अपने आप को झोंक देना उन सारे कार्यों के लिए। तो इस पाठ के जो लेखक है वो है गणेश शंकर विद्यार्थी जी। इस पाठ में गणेश शंकर विद्यार्थी ने स्वयं के कर्तव्य परायणता के लिए क्या क्या चीज़ें आवश्यक हैं और साहस कितना महत्वपूर्ण होता है इस विषय पर जोर दिया है। तो सबसे पहले हम गणेश शंकर विद्यार्थी जी का जीवन परिचय देखेंगे। तो गणेश शंकर विद्यार्थी जी का जो जन्म हुआ था वो हुआ था 26 अक्टूबर सन 1890 ईस्वी में प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में। इनके पिताजी का नाम था जयनारायण। इनकी पत्रिका थी प्रताप। प्रताप नामक पत्रिका का इन्होंने संपादन किया और इनकी मृत्यु हो गई थी 25 मार्च सन 1931 ईस्वी में। अब गणेश शंकर विद्यार्थी जी ने जो आत्मोत्सर्ग पाठ है उसमें ये बताया है कि हम अपने जीवन में हर पल, हर घंटा, हर मिनट कुछ ना कुछ काम करते ही रहते हैं। तो वो हम जितने भी काम करते हैं वो ज़्यादातर स्वयं की प्रेरणा से होते हैं और हर काम में कहीं ना कहीं कोई ना कोई साहस छुपा छुपा हुआ होता ही है। तो बिना साहस के कोई भी काम नहीं होता है। तो इन्होंने ये कहा है कि हम सब जो हैं इस दुनिया में ईश्वर का ईश्वर का जो रंगमंच है वो ये दुनिया है और इस रंगमंच के हम सब कठपुतलियाँ हैं। क्योंकि कुछ मनुष्य जो होते हैं वो क्या होते हैं, डरपोक होते हैं, कुछ बहुत अधिक साहस वाले होते हैं। तो दोनों लोग मिलके यहाँ संसार में जो भी काम करते हैं वो क्या है, एक नाटक है जो किसके अंदर कर रहे हैं हम, इस दुनिया रूपी जो रंगमंच है उसके अंदर कर रहे हैं। तो यहाँ पर इन्होंने साहस की तीन श्रेणियाँ बताई, क्योंकि साहस जो है हम कुछ ना कुछ उत्साह वाला काम तो सभी करते हैं, लेकिन साहस की भी तीन श्रेणियाँ हैं। तो तीन श्रेणियाँ हैं, एक तो है कि नीच श्रेणी। अब नीच श्रेणी जो होती है उसमें क्या होता है, नीच श्रेणी में ज़्यादातर हम अपनी बुरी इच्छाओं को पूरा करने के लिए जो काम करते हैं और जो हमारे मन में विचार आते हैं, जो प्रेरणाएं आती हैं बुरी इच्छाओं को पूरा करने के लिए, वो नीच श्रेणी के अंदर आती हैं। जैसे कि एक मुग़ल सम्राट था, वो जो मुग़ल सम्राट था उसने अपने दरबार में बहुत सारे लोगों को ऐसे ही मार दिया बिना किसी कसूर के। तो उस सब का एक युवक ने विरोध किया। उस विरोध में उस युवक ने क्या करा, उस सम्राट पर भरी सभा में आक्रमण कर दिया। वैसे तो ये काम क्या था, प्रशंसनीय था, लेकिन प्रशंसनीय था, फिर भी ये जो इसका जो काम था ना, ये ये नीच श्रेणी के उसमें आ गया। ठीक है, ऐसे ही कभी-कभी राजाएं क्या करते हैं, राजा क्या करते हैं, अपने जो बुरी इच्छाएं होती हैं तो उन सबको पूरा करने के लिए भी वो किसी राज्य पर आक्रमण कर देते हैं, किसी राज्य की स्त्री का हरण कर लेते हैं। तो इस प्रकार का जो साहस है वो क्या हो गया, नीच श्रेणी का हो गया। क्योंकि चोर क्या है, चोर भी जब चोरी करता है तो हिम्मत से करता है, उत्साह से करता है। तो चोर जब चोरी करता है तो उसके अंदर भी तो एक साहस ही होता है ना। तो चोर का जो साहस है वो भी क्या हो गया, नीच श्रेणी का साहस हो गया। अब दूसरी जो श्रेणी है साहस की वो है हमारी मध्यम श्रेणी। मध्यम श्रेणी का जो साहस होता है वो ज़्यादातर होता है शूरवीरों में। शूरवीर यानी कि जो योद्धा वगैरह होते हैं उनके अंदर होता है। इस प्रकार के साहस में कमी होती है कि मनुष्य का जो स्वयं का ज्ञान होता है ना वो उतना विकसित नहीं होता है। जैसे कि इसके एक कथा बताई है इन्होंने गणेश शंकर विद्यार्थी जी ने कि एक बार अकबर के दरबार में दो युवक आए, दो राजपूत युवक आए। उन्होंने कहा कि हम बहुत साहसी हैं, आप हमारे साहस को देखते हुए हमें अपने दरबार में स्थान दीजिए। तो उन्होंने कहा अकबर ने कि तुम क्या कर सकते हो मेरे लिए? तो उन्होंने कहा कि करके दिखाएं या कहने से काम चल जाएगा। तो राजा ने कहा कि भाई करके दिखाओ। अब उनका जो साहस था वो बहुत अधिक प्रशंसनीय था। क्यों था? क्योंकि वो दोनों घोड़े पर सवार हुए और घोड़े पर सवार होकर वो एक दूसरे पर वार पर वार करते रहे। फिर इस तरीके से युद्ध करते रहे, करते रहे, करते रहे। फिर युद्ध करते करते क्या हुआ, वो दोनों घोड़े से नीचे आ गए। फिर उन्होंने इतना साहस दिखाया, इतना अच्छा युद्ध किया कि उन्होंने एक दूसरे को मार गिरा दिया। अब दोनों का जो साहस था वो प्रशंसनीय था, किंतु यहाँ जो साहस था इस साहस में एक कमी थी। वो कमी क्या थी? थोड़ी सी बुद्धि की। क्योंकि बिना बुद्धि के भी साहस जो था ये निस्तेज सा प्रतीत हो रहा था। क्योंकि अगर वो थोड़ा बुद्धि से काम करते तो उनकी मृत्यु नहीं होती, क्योंकि वो जो है अपनी बुद्धि, अपने जो साहस का परिचय है किसी और प्रकार से भी दे सकते थे, किंतु उन्होंने क्या करा, एक दूसरे को मार दिया। तो इस प्रकार का जो साहस है वो किसमें होता है, शूरवीरों में। और ये जो साहस है किस तरीके का हो गया, मध्यम श्रेणी का। फिर तीसरा जो साहस होता है वो होता है सर्वोच्च श्रेणी का साहस। अब सर्वोच्च श्रेणी के साहस के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है, आत्मोत्सर्ग, यानी कि स्वयं का बलिदान करना। अब आत्मोत्सर्ग का जो साहस है उसके लिए क्या जरूरी है, हृदय की पवित्रता, यानी कि हमारे हृदय में कोई भी स्वार्थ की भावना ना हो, चित्त की दृढ़ता और उदारता। ठीक है, जब तक हमारे मन में सारे गुण नहीं होंगे तब तक सर्वोच्च श्रेणी का साहस नहीं होगा। तो इस प्रकार का जो साहस है उसमें किसी भी प्रकार के धन की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है, और अगर कोई व्यक्ति अपंग भी है, ठीक है, दिव्यांग भी है, तब भी इस चीज़ की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। इसमें ज़रूरी क्या है कि भाई मनुष्य के हृदय में साफ स्वच्छ भावनाएं हो, मन जो है उसका कोमल हो और उसके मन में कर्तव्य परायणता का बोध प्रतिपल प्रतिक्षण होना चाहिए। तो आत्मोत्सर्ग में सर्वोच्च श्रेणी का जो साहस है वो कब होगा? जब मनुष्य के मन में कर्तव्य परायणता का बोध बरकरार रहेगा। इसकी एक छोटी सी कथा क्या है कि जो बुद्धन सिंह थे उन पर उनका जो राज्य था उस पर किसी ने आक्रमण कर दिया। तो जब उनके राज्य पर आक्रमण किया गया उस समय वो अपने राज्य में थे नहीं, वो अपने राज्य को छोड़ करके जयपुर चले आए थे। अब वहीं पर रहने लगे थे। हालांकि वो तो अपने राज्य को छोड़ करके आ गए, लेकिन फिर भी कर्तव्य परायणता का जो बोध उनके अंदर था और स्वदेश के प्रति उनके मन में जो प्यार था, जो इज्जत थी, उस प्रेम को दिखाने के लिए, उस प्रेम के और कर्तव्य परायणता के बोध से उन्होंने क्या करा, अपने राज्य की तरफ डेढ़ सौ सैनिकों के साथ वापस चल पड़े और अपने राज्य को मुक्त कराया उन्होंने। तो इस प्रकार जो आत्मोत्सर्ग में क्या है, स्वयं का बलिदान किया जाता है बिना किसी स्वार्थ की भावना के, व्यक्ति जो है साहसिक कार्य करता है। तो ये जो पाठ है इसमें हमने क्या देखा, इसमें हमने देखा कि साहस जो है वो बहुत अधिक आवश्यक है और साहस के साथ साथ मनुष्य के अंदर हृदय की पवित्रता होनी चाहिए, उदारता होनी चाहिए, चित्त की दृढ़ता होनी चाहिए और कर्तव्य परायणता का बोध भी बहुत अधिक आवश्यक है। क्योंकि जब तक हम जीवन में जो भी काम करते हैं उसके पीछे कोई ना कोई प्रेरणा होती ही है। माता पिता जब अपने संतान के लिए कुछ काम करते हैं तो एक प्रेरणा क्या होती है कि भाई उन्हें अच्छी पढ़ाई देनी है, उन्हें अच्छा खाना देना है, रोटी देनी है, सब कुछ करना है, तो वो उसी हिसाब से कर्म करते हैं। तो उनके अंदर क्या है, वो कर्तव्य परायणता का बोध होता रहता है। तो आत्मोत्सर्ग के लिए सबसे अधिक आवश्यक क्या है, कर्तव्य परायणता का बोध और उसके साथ साथ ही साहस। तो इस पाठ में हमने क्या जाना है कि आत्मोत्सर्ग क्या होता है। तो इस पाठ के जो नोट्स हैं वो आपको पीडीएफ के माध्यम से भेज दिए जाएंगे। धन्यवाद।